मैट को दिवार पर कुछ अजीब सी चीज़ दिखाएती है, जिसे क्लियर देखने के लिए वो वाल पीपर को फार देता है। संपनी से एक operator आता है। उसे ये देखकर हैरानी होती है कि basement के सारे wires कुछ अजीब तरीके से एक दूसरे से जुड़े हुए थे और देखने में बहुत पुराने जमाने के लग रहे थे। जब Matt उस operator को light ठीक करने के लिए कहता है। तब operator उससे कहता है कि उसने आज तक इस त मैट एक artist था इसलिए वो अपने sketch pad पर john की तस्वीर बनाने के कोशिश करता है। थोड़ी दिर बाद वो आराम तरने के लिए mysterious room में जाता है और वहाँ बैटकर एक bottle शराब की पीकर खत्म कर देता है। लेकिन यहाँ पर उसे एक और bottle शराब पीने की इच्छा होती है कि त नई चीजों से भरा हुआ है और उन सब के बीच मैट बहुत ही खुश दिखाए दे रहा था। वो कैट को वैंगोग की किंती पेंटिंग दिखाते हुए बताता है कि उस room में किसी भी विश को पूरा करने की ताकत है। केट इसे मैट का कोई मजाग समझ कर हसी में उड़ा उसे समझाता है कि वो लोग इस चीज का फाइदा उठा सकते हैं और एक शामदार जिंदगी चीज सकते हैं फिर भी वो दोनों सारा दिन उस room में अपनी मन पसंद चीजों की विश करते हुए बिताते हैं। उनकी एक विश पर room में मन पसंद कपड़ों, शेंपेंग, कीमत शौकत से गुजरती हैं। हर बार जब भी उनकी कोई विश होती तो light टिम टिमाती और उनकी सारी चाएं basement में बने उस room में तुरंत पूरी हो जाती। वो दोनों रातों रात मिले इस खजाने का चश्ट मनाते, पाटी करते और नाचते गाते हुए मस्ती में दिन गुजार पापस लोटती है और उस विशिंग रूम में जाकर एक बच्चे की विश करती है। जब मैट को ये बात पता चलती है तो वो केट पर नाराज होकर कहता है कि बिना उसके सलाह लिए उसे बच्चे की विश नहीं मागनी चाहिए थी। इस बात पर दोनों में काफी बहस होत पर गोद में बच्चे को लेकर मैट भी इमोशनल हो जाता है और वो भी उसे घायब करने की विश नहीं कर पाता और बच्चे को वापस केट की गोद में डाल देता है। आखिरकार दोनों बच्चे को अपने पास रखने के लिए राजी हो जाते हैं और इस तरह दोनों रा जॉन से मिलने के लिए निकल पड़ता है, ताकि उससे उस रूम के बारे में और ज्यादा जानकारी हासिल कर सके, हास्पिटल पहुंचने पर नर्स उसे वान करती है कि लास्ट 45 सालों में न्यूज रिपोर्टर्स के अलावा कोई भी जॉन से मिलने नहीं आया, ये सुनकर मै उससे शेफर को मारने की वजब ऊचता है, तब वो कहता है कि इसके अलावा उसके पास और कोई चारा नहीं था, फिर बात को बदलते हुए वो मैट को जितनी जल्दी हो सके उस घर को छोड़ देने के लिए कहता है, और कहता है कि जिस इंसान की इच्छाएं पूरी नहीं ह वो समझ जाता है कि वो लोग उस रूम से मिली किसी भी चीज़ को घर के बाहर नहीं ले जा सकते, नहीं तो वो सारी चीज़ें डस्ट में बदल जाएंगी, मैट गुसे में दिवार को तोड़ देता है, ताकि रूम की मिस्ट्री को चान सके, पर उसके अंदर उसे उल्जी और केट से नहीं समलता, तब मैट उसकी हेल्प करने के लिए बच्चे को गोध में ले लेता है, और उसे चुप कराने के लिए बाहर निकल जाता है, पर कुछी सेकंड्स में वो बच्चा बढ़ा होने लगता है, और जब वो लोग वापस धर में गुशते हैं, तो देखत उसे बच्चे से बहुत लगा होता है, वो उसे अपना बेटा ही मानती है, और उसका नाम शेन रखती है, अगले कुछ दिनों तक केट शेन को घर पर ही पढ़ाती है, और उसे समझाती है कि वो घर के बाहर नहीं जा सकता, क्योंकि बाहर डेंजरस चर्म्स हैं, जो उसे लगा दिया करती थी, ताकि शेन जलती से बाहर कदम ना रख सके, एक दिन उसे मैट का ओडर दिया हुआ एक पैकेज मिलता है, तो वो उसे लाकर मैट को दे देती है, पर गलती से फ्रंट डोर लॉक करना भूल जाती है, मैट को पारसल के अंदर एक ब्रैंड न्यू गन मि बिजी हो जाती है, और मौके का फाइदा उठा कर शेन चिपके से फ्रंट डोर की तरफ बढ़ता है, वो बाहर की दुनिया देखने के लिए बहुत एकसाइटेड था, इसलिए अपने हाथ को धर्वाजे से बाहर निकाल कर ताजी हवा को महसूस करता है, कि तभी केट की न लगा लेती है, शेन को उसकी बातों से तसली नहीं मिलती और वो कुछ सोचने लगता है, फिर हम देखने हैं कि अगले कुछ दिन मैट अपने गन से शूटिंग की प्रैक्टिस करता रहता है, एक दिन जब वो प्रैक्टिस के बाद घर आता है, तो देखता है कि शेन अपन अंदर चारों तरफ चक्कर लगाते हुए, शेन को एक मैप मिलता है, जिसे फॉलो करके वो बेस्मेंट में पहुँच जाता है, जहां उल्ची हुई वायस के बीच मेन पावर सोस था, उन सब से गुजरते हुए, वो आखिर उस रूम तक पहुँच जाता है, रात भर पू अब वहां रूम की बंद छट और दीवारों की जगा खुला आसमान और एक बहुत बड़ा फॉरस था, जहां शेन स्नोमेन बनाने में बिजी था, केट अपने बेटे की बनाई हुई शांदार दुनिया को देखकर खुशी से इमोशनल हो जाती है, और उसके साथ खेलने ल जान की आवास सुनकर उसे हैरानी होती है, शेन से बात करके जान को पता चल चुका था कि उन लोगों ने एक बच्चे की विश्च की थी, उधर किचन में रखे एक दूसरे फोन से केट उन दोनों की सारी बातें चुपके से सुन लेती है, जान उससे केट को बाहर की दुन हैं, या तो वो केट को मार कर शेन को बचा सकता है, या फिर शेन को मार कर केट को बचा सकता है, ये सारी बातें सुनकर केट को बहुत दुख होता है, और वो घर छोड़कर चली जाती है, जिससे मैट को उसकी फिक्र होने लगती है, केट खुद को मारने के लिए अपनी कार का एक्सिडेंट करना चाहती थी पर वो ऐसा नहीं कर पाती इधर घर पर शेन के साथ मैट का बिहेवियर पागलों जैसा हो जाता है और वो उसकी सारी चीजें फैंक देता है यहां तक कि उसका स्टूडियो तक तहस नहस कर डालता है फिर थोड़ी दिर बाद वो शेन के का एसास होता है और वो शेन के रूम में जाकर उससे माफी मागने लगता है फिर शेन उसे स्टूरी पढ़कर सुनाने को कहता है और सारी राद वो दोनों साथ में सोते हैं जब केट वापस खर लोटती है तो उन दोनों को एक साथ सोते देखकर उसे बहुत अच्छा लगत करके उन्हें धमकाता है तो केट उसे समझाने की कोशिश करती है इसी बीच मैट शेन के ऊपर कूट पड़ता है और दोनों में फाइट होने लगती है उदर केट उनकी लड़ाई की वज़े से जमीन पर गिर कर बेहोश हो जाती है कुछ देर बाद मैट उसे जगाते हुए बताता है कि शेन को गलती से गोली लगने के कारण वो मर गया इस ख़वर से दुखी होकर केट रोते हुए घर से बाहर निकल जाती है मैट उसे तसली देकर वापस घर में